दोस्तों, INDIA EDUCATION HUB में आपका स्वागत है। आज ये BHU clerk का लास्ट practice set है। इसके बाद हम हमारा रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम आ रहा है जो और एनटीपीसी का, उसके हम पहले प्रीवियस ईयर question paper इस पर सॉल्व कराएंगे और इसके लिए practice set भी चलाएंगे। और हम जो आपका आने वाला है यूपीएसआई और बिहार दरोगा, उसके भी हम प्रीवियस ईयर कराएंगे, उसके बाद practice set कराएंगे। तो ये एग्जाम है जो मुझे ध्यान में इनका practice set और प्रीवियस ईयर पेपर कराना है। अगर आपको लगता है कि आपका कोई जल्दी नज़दीक में एग्जाम है तो उसकी हम प्रैक्टिस करा सकते हैं, आप कमेंट करके हमें बता दीजिए। जो लोग BHU clerk का पेपर देने जा रहे हैं उनके लिए INDIA EDUCATION HUB की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। उनका पेपर अच्छा हो और वे इस एग्ज़ाम में सफल हो। एग्ज़ाम देने के बाद आपको इसी वीडियो में या इसके बाद एक वीडियो और आएगा, हो सकता है उसमें आपको कमेंट करके आपको बताना है कि आपका पेपर कैसा हुआ और आपने कितने अटेम्प्ट किए हैं। तो ये काम आपको एक करना है। आप कोई भी वीडियो में कमेंट कर सकते हैं, चाहें तो किसी वीडियो आप प्ले करके उस पर कमेंट कर दीजिएगा। इतना काम आप जरूर करिएगा। चलिए वीडियो को लेट ना करते हुए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है हमारा, फोटोग्राफी में सामान्यतः प्रयोग किए जाने वाले हाइपो का रासायनिक नाम क्या है? इसका आंसर है आपका सोडियम थायोसल्फेट। सोडियम थायोसल्फेट का जो इमल्सन या पायस रहता है उसे हम हाइपो कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, स्टेपी शब्द किस जैव क्षेत्र से संबंधित है? तो आप जानते हैं स्टेपी एक घास का मैदान है, तो इसका आंसर हो गया आपका ऑप्शन ए, घास स्थल। और स्टेपी जो यूरेशिया में पाया जाता है, एशिया और यूरोप में। ऑप्शन सी दिख रहा है आपको सबाना। सबाना अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में पाया जाता है। एक होता है डाउन, तो जो डाउन घास के मैदान है वो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में पाए जाते हैं। और पेरिज उत्तरी अमेरिका और पंपास दक्षिणी अमेरिका, साउथ अमेरिका में पाए जाते हैं। तो ये कुछ घास के मैदान थे, ये आपको याद रखने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, किसके शासनकाल में तुलसीदास ने रामचरितमानस लिखी? तो इस क्वेश्चन को ऐसे भी पूछ सकता है कि तुलसीदास किस शासक के समकालीन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, अकबर के समय में तुलसीदास ने रामचरितमानस लिखी थी। जहांगीर के समकालीन दास सूरदास जी थे और जो कबीरदास जी थे वो सिकंदर लोदी के समकालीन थे। तो ये कुछ राइटर हैं जो किसके समकालीन थे, एग्जाम में पूछा जाता है, आपको याद रखना। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो इसका आंसर हो गया आपका ऑप्शन बी, ये संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत रत्न प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका option B, Indira Gandhi ji India की पहली महिला हैं जिन्हें भारत रत्न मिला था और इनके लिए भारत रत्न मिला था 1971 में।
और आयरन लेडी के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। उन्नीस सौ इकहत्तर में आपको पता है बांग्लादेश पाकिस्तान से टूटकर अलग हो गया था, इंडिया पाकिस्तान जब बार हुआ था तब, तो उस समय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ही थी। और सरोजनी नायडू पहली महिला राज्यपाल थी, वो भी यूपी की बनी थी। अगर देश में पूछे तो वो यूपी राज्य की पहली महिला राज्यपाल थी। और पहली महिला सीएम भी यूपी से ही थी, वो भी यूपी की बनी, उनका नाम था सुचेता कृपलानी। और मदर टेरेसा, मदर टेरेसा को नोबेल पुरस्कार मिला है नाइन्टी सेवन नाइन। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, कार्ल मार्क्स द्वारा लिखित पुस्तक का क्या नाम है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका option C, Das Kapital Karl Marx की पुस्तक है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, यहूदियों के धार्मिक पाठ का क्या नाम है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, मूसा संहिता यहूदियों का धार्मिक जो पाठ होता है उसे हम कहते हैं। त्रिपिटक बौद्ध धर्म का एक पवित्र ग्रंथ है, ये पाली भाषा में लिखा गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, मेघदूत का लेखक कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, कालिदास जी मेघदूत के लेखक हैं। मेघदूत एक मोबाइल ऐप भी भारत मोबाइल ऐप जो भारत सरकार ने लॉन्च किया है, उसका नाम भी अभी मेघदूत ही रखा गया है और वो किसानों के लिए लॉन्च किया है जिससे उन्हें मौसम की जानकारी मिल सके। ये करंट का क्वेश्चन है, इसको भी आपको याद रखना है। कालिदास की और पुस्तकों के नाम क्या है? कुमार संभवम, रघुवंशम, ऋतु संहारम और मेघदूत। ये कुछ फेमस पुस्तकें हैं जो एग्जाम में पूछ लेता है कालिदास की, आपको याद रखना है। खुशवंत सिंह की एक पुस्तक ट्रेन टू पाकिस्तान बहुत फेमस है, इसको भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन अंग्रेजी के प्रसिद्ध लेखक हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका option D, Mulk Raj Anand English के फेमस राइटर हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, किस गवर्नर जनरल का नाम राज्य हड़प नीति या डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के साथ में जुड़ा हुआ? तो इसका आंसर है आपका ऑप्शन बी, लॉर्ड डलहौजी के साथ में जुड़ा हुआ है राज्य हड़प नीति। राज्य हड़प नीति के तहत पहला राज्य सतारा हड़पा गया था जो महाराष्ट्र में था। और हाँ, 1848 से 1856 तक ये गवर्नर जनरल थे लॉर्ड डलहौजी। इन्हीं के समय डाक व्यवस्था, विद्युत तार व्यवस्था तथा पहली ट्रेन चलाई गई थी। मुंबई से थाने के बीच अठारह सौ तिरपन में पहली ट्रेन चलाई गई थी। तो ये उस समय गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी थे, ये उनकी ही देन थी। और लॉर्ड रिपन ने प्रेस से प्रतिबंध हटाया था जो लॉर्ड लिटन ने लगाया था। और लॉर्ड विलियम बेंटिक हैं, इन्होंने सती प्रथा को प्रतिबंधित किया था। लॉर्ड कर्जन 1905 में बंगाल विभाजन इन्हीं के समय में हुआ था। तो ये कुछ फेमस घटनाएं हैं गवर्नर जनरल के समय में घटी थी, इनसे संबंधित। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, ऊपर की तरफ बढ़ते हैं, कितने बचे हुए क्वेश्चन देख लेते हैं।
निम्नलिखित में से कौन से शहर में महात्मा बुद्ध ने ज्ञान प्राप्त किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। यहाँ देख लीजिए सिर्फ गया लिखा है, जबकि यहाँ हम पढ़ते हैं तो बोध गया बिहार, यानी कि इन्हें बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। गया, यहाँ बोध नहीं लिखा हुआ है, सिर्फ गया लिखा हुआ है। तो आपको कहाँ ऑप्शन सही से पढ़ना है, क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो बोध गया बिहार में इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। कपिल वस्तु जो लुम्बिनी गांव में इनके जन्म हुआ था, कपिल वस्तु के पास में एक लुम्बिनी गांव था, उसमें इनका जन्म हुआ था, जो नेपाल में है। और इन्हें ज्ञान की प्राप्ति तो बता ही दिया। और इनकी मृत्यु हुई थी कुशीनगर जो यूपी में है। और इन्होंने पहला उपदेश दिया था सारनाथ बनारस में। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रसिद्ध नाटक शकुंतला किसने लिखा है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, महाकवि कालिदास ने यह लिखा है। मुंशी प्रेमचंद की प्रमुख पुस्तकें गोदान, गबन, कफन, बड़े घर की बेटी, ईदगाह, तो ये कुछ फेमस पुस्तकें हैं। निर्मला जो मुंशी प्रेमचंद की है। क्वेश्चन है हमारा, समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, आभासी प्रतिबिंब होता है, जो समतल दर्पण द्वारा बनता है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी यंत्र द्वारा 2000 हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति की ध्वनि कहलाती है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, अल्ट्रासोनिक ध्वनि कहलाती है, जिसे हम पराश्रव्य तरंगे भी कहते हैं। और इंफ्रासोनिक जो 20 हर्ट्ज से नीचे की ध्वनि रहती है उसे हम इंफ्रासोनिक कहते हैं या अपश्रव्य। श्रव्य तरंगे रहती है जो ह्यूमन सुन सकता है वो होती है 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच में, और 20 हर्ट्ज से नीचे की भी हम नहीं सुन पाते हैं और ऊपर की भी नहीं सुन पाते। और 20 हर्ट्ज से जो नीचे की ध्वनि आवृत्ति होती है उसे हम अपश्रव्य कहते हैं, और 20,000 हर्ट्ज से जो ऊपर की रहती है उसे हम पराश्रव्य कहते हैं। इंग्लिश में नाम जो होते हैं 20,000 से ऊपर को हम अल्ट्रासोनिक और इंफ्रासोनिक 20 हर्ट्ज से नीचे की। तो आपके नाम इंग्लिश और हिंदी दोनों में याद रखना है। और जो ऑडिबल 20 से 20,000 हर्ट्ज के बीच में रहती है उसे हम ऑडिबल कहते हैं या श्रव्य तरंगे कहते हैं। तो देखिए ऑप्शन इंग्लिश में आ रहा है तो आपको दोनों में याद रखना है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में, किसी में भी पूछ सकता है। किसी पदार्थ का सबसे छोटा कण जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है क्या कहलाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, अणु कहलाता है। मैंने आपको लास्ट दिन ट्रिक बताई थी, ईंट पर नाच। इलेक्ट्रॉन ईंट से हो गया इलेक्ट्रॉन, इसकी खोज की थी जे जे थॉम्सन ने। पर प्रोटॉन उसकी खोज की थी रदरफोर्ड ने, और नाच न्यूट्रॉन की खोज की थी चैडविक ने। तो इससे आपको याद रखने थे इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन की खोज किसने की थी, इस फॉर्मूले से, ईंट पर नाच से।
तो आपको अभी याद हो गए होंगे, मैंने दो बार ये ट्रिक बता चुकी है, दो बार डिस्कस कर चुके हैं इसके बारे में। ये था हमारा आज का वीडियो, आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक भी तो आपको करना ही है तथा दोस्तों के साथ में शेयर भी करना है। इसको शेयर इसलिए करना है क्योंकि इसके नीचे आपको आपका पेपर कैसा हुआ है वो आपको इसके नीचे कमेंट करने हैं और बाकी लोगों को भी शेयर करिए जिससे वो भी इसमें नीचे अपना रिव्यू दे सके पेपर कैसा आया और आपने कितने अटैम्प्ट किए हैं, ये सब बातें जिससे कि और लोगों को भी पता लग सके कि पेपर कैसा आया था। तो आप कमेंट जरूर करिएगा कि पेपर कैसा आया इसके बारे में, जिससे कि मैं वीडियो बना सकूं आगे कि पेपर कैसा आया, क्योंकि आपसे ही अगर पता लगेगा तभी मैं वीडियो बना पाऊँगा। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और INDIA EDUCATION HUB की तरफ से आपके लिए एक बार फिर से पेपर जो देने जा रहे हैं उनके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आपका पेपर अच्छा हो। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।